Hello viewers, I am ramkamal with you. आज हम पास्ट इंडेफिनिट के इंटरोगेटिव सेंटेंस के बारे में जानेंगे। पास्ट इंडेफिनिट में इंटरोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के हो सकते हैं। एक वो वे वाक्य जो क्या से शुरू होते हैं या बीच में क्या आता है, और दूसरे वे वाक्य जिसमें क्यों, कब, कहाँ का प्रयोग होता है। इन दोनों तरह के वाक्यों को कैसे ट्रांसलेट किया जाता है इसको जानेंगे। तो सबसे पहले हम आ, क्या को लेते हैं। क्या अगर पहले आता है तो उसकी अंग्रेजी डिड रखा जाता है। एग्जाम्पल, क्या वह खेला, डिड ही प्ले। और वह क्या खेला तो क्या की अंग्रेजी जो है व्हाट हो जाएगी, उसके बाद डिड लगाएंगे, what did he play. Then will go to where, when and how. How किस तरह के, किस तरह से इन, इन वाक्यों का प्रयोग, इन वाक्यों का अनुवाद इंग्लिश में करेंगे। उदाहरण के लिए, वह क्यों खेला, वाई डिड ही प्ले। वह कब खेला, व्हेन डिड ही प्ले। वह कहाँ खेला, where did he play. We have to keep in mind while translating Hindi sentence to into English uh, as per type of sentences. The sentence uh, where did to be used, where what to be used, and uh, um, uh, how the how to make sentences uh, if uh, there is WH uh, question word, interrogative words like क्यों, कब and कैसे. Thank you. Thank you for being with me. Thank you very much.